Hey there, welcome once again to my class. My name is Kanchan and you're watching me on English Connection. Guys, आज की वीडियो बड़ी ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज आप इस वीडियो में सीखने वाले हैं 25 one word substitution. ये क्या होते हैं, एग्जामिनेशंस में आपके लिए ऐसे सवाल आते हैं, आंसर इन one word, यानी एक शब्द लिखकर जवाब दो, एक पूरा सेंटेंस लिखा है, एक शब्द में जवाब देना है। तो बड़े ही काम के ये वर्ड्स हैं, वीडियो को पूरा देखिएगा। रिटन इंग्लिश वाले हों आप, चाहे spoken english वाले हों, आपके लिए भी, यानी कि spoken english वालों के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपको एक सेंटेंस की जगह एक वर्ड बोलना पड़े तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है ना। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखिएगा, इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। A person who always looks at the bright side of things, कोई ऐसा व्यक्ति जो किसी भी सिचुएशन में हमेशा पॉजिटिव चीज़ों की तरफ ध्यान दे, यानी कि इससे क्या पॉजिटिव आउटकम निकलेगा इस पर फोकस करे, उसे क्या कहेंगे एक वर्ड में, तो उसे कहेंगे ऑप्टिमिस्ट, यानी कि आशावादी। एक सेंटेंस देख सकते हैं आप, कह सकते हैं he is an optimist, किसी का नाम है Rohan is an optimist, Rohan आशावादी है। चलिए नेक्स्ट, अ पर्सन, अब इसका opposite, a person who always looks at the dark side of things. तो यहाँ आप पाएंगे मैंने कहा डार्क साइड ऑफ थिंग्स, यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति जो हमेशा नेगेटिव चीज़ों पर फोकस करता है, उसका ध्यान ये होता है कि अच्छा ये सिचुएशन है तो इससे ये बुरा हो सकता है, वो हो सकता है, सारी नेगेटिव बातें करता हो, उसे इंग्लिश में क्या कहेंगे, तो वो ऑप्टिमिस्ट का उल्टा होगा, ऑपोजिट होगा, और वो है पेसिमिस्ट। पेसिमिस्ट यानी निराशावादी। इस पर भी एक sentence, don't be such a pessimist, यानी कि इतने निराशावादी मत बनो। चलिए आगे बढ़ते हैं। A person who walks on foot, यानी कि वो व्यक्ति जो पैदल चलता हो, तो पैदल तो सभी चलते हैं, लेकिन specially in an area where vehicles go, जहाँ की वाहन चलते हैं, यानी कि रोड पर चलने वाले व्यक्ति को, पैदल चलने वाले व्यक्ति को क्या कहेंगे, पेडेस्ट्रियन, पैदल चलने वाला, पेडेस्ट्रियन। अब इसका ऑपोजिट, अब जो वाहनों में चलते हैं उन्हें अगर एक वर्ड में बोलना हो तो क्या बोलेंगे, a person who drives a car और अदर रोड व्हीकल, यानी वो व्यक्ति जो कार चलाता हो या दूसरे साधन, दूसरे वाहन चलाता हो, तो उन्हें कहेंगे एक वर्ड में मोटरिस्ट, यानी वाहन चालक। क्लियर? अब आगे बढ़ते हैं। A woman whose husband is dead, एक ऐसी स्त्री जिसका पति मर चुका हो, उसे कहते हैं विडो, यानी विधवा। अब इसका ऑपोजिट, एक ऐसा पुरुष, a man whose wife is dead, जिसकी पत्नी मर चुकी हो, तो उसे क्या कहेंगे, उसे कहते हैं विडोअर, ठीक है, तो उसे हिंदी में कहेंगे विधुर। अब देखिए, a person who believes that God exists, एक ऐसा व्यक्ति जो मानता है कि भगवान हैं, उसे कहते हैं थियस्ट, यानी कि आस्तिक। अब इसका ऑपोजिट, कोई ऐसा व्यक्ति, a person who believes that there is no God, जो ये मानता है कि भगवान है ही नहीं, उसका ऑपोजिट क्या होगा, एथियस्ट, ठीक है, एथियस्ट यानी नास्तिक। तो ये याद रखिएगा, थियस्ट, एथियस्ट। अब आगे बढ़ते हैं, वन हु नोज एवरीथिंग, यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति जिसे सब कुछ पता हो, सर्वज्ञ जिसे हिंदी में कहेंगे, तो इंग्लिश है ओमनिशेंट। ओमनिशेंट सर्वज्ञ। अब ध्यान दीजिएगा कि जब भी ऑल का सेंस आएगा तो ओमनी यूज होता है ऐसे में। आगे और भी सेंटेंसेस आपको दिखेंगे ऐसे, गॉड इज ओमनिशेंट, तो भगवान हैं जो सर्वज्ञ हैं, जिन्हें सब कुछ पता है। A person who speaks on behalf, on behalf of an individual और अ ग्रुप, कोई ऐसा व्यक्ति जो किसी व्यक्ति या किसी ग्रुप के बदले में बात करता है, उनकी तरफ से बात करता है, उन्हें कहा जाता है स्पोक्स पर्सन। स्पोक्स पर्सन यानी कि प्रवक्ता। A person who has had a lot of experience of something, मतलब किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा अनुभव हो, तो उसे एक वर्ड में कहा जाएगा वेटरन, यानी दीर्घानुभवी। जब कोई भी इंसान किसी फर्म में काफ़ी लंबे समय तक काम कर लेता है तो वो वहाँ पर वेटरन कहा जा सकता है, जिसे काफ़ी लंबा अनुभव है किसी चीज़ का। चलिए, a person who helps the poor, जो गरीबों की मदद करता है, specially by giving them money, पैसे देकर जो किसी की मदद करता है उसे एक वर्ड में कहेंगे फिलैंथ्रोपिस्ट, यानी समाज सेवी या फिर परोपकारी। आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, A child whose parents are dead, कोई ऐसा बच्चा जिसके माता पिता नहीं रहे, अब मर चुके हैं, उसे कहा जाता है ऑर्फन यानी अनाथ। आगे है a person who enters another country to live there permanently, मतलब एंटर करता है किसी दूसरे देश में, अपने देश में नहीं, कहीं और जाके परमानेंटली रहना चाहता है, टू लिव देयर परमानेंटली, उसे कहा जाता है इमिग्रेंट। इमिग्रेंट यानी कि आवासी। आगे बढ़ते हैं, a person who visits a place for pleasure specially on holiday, तो कोई जब परमानेंटली रहने जाता है तो इमिग्रेंट कहलाता है, लेकिन जब केवल कोई हॉलीडे पे जाता है ऐसे ही घूमने, तो उसे कहा जाता है टूरिस्ट। टूरिस्ट यानी कि पर्यटक। Clear? A person who travels a long way, travel कहाँ करता है? A long way to a holy place, किसी पवित्र स्थान पर फॉर रिलीजियस रीजंस, यानी कि धार्मिक कारणों से जब कोई दूर तक ट्रैवल करता है तो उन्हें कहा जाता है तीर्थयात्री, पिलग्रिम। कहते हैं ना लोग तीर्थ यात्रा पे गए हैं, तो उन्हें पिलग्रिम कहा जा सकता है, तीर्थयात्री। A woman having more than one alive husband, कोई ऐसे स्त्री जिसके कई पति हों, एक से ज़्यादा पति हों, तो उसे कहा जाएगा पॉलीएंड्री, एक से अधिक पति रखने वाली स्त्री।
आगे है spoken or done without any preparation or practice. Without, without any preparation और प्रैक्टिस मतलब बिना किसी अभ्यास के, बिना किसी तैयारी के कोई चीज़ करना या फिर कुछ बोलना, तो वो कहलाता है। ये देखिए आपके सामने स्पेलिंग है, लेकिन इसे आप एक्सटेम्पोर नहीं पढ़ेंगे, इसकी प्रोनाउंसिएशन ये है एक्सटेम्परी। तो यहाँ पे पी ओ आर ए को परी पढ़ेंगे, एक्सटेम्परी। एक्सटेम्परी पढ़ेंगे, जैसे कि एग्जाम्पल में बोल सकते हैं एन एक्सटेम्परी परफॉर्मेंस। कभी बिना किसी तैयारी के कोई परफॉर्मेंस दे दे तो उसे एक्सटेम्परी परफॉर्मेंस कहेंगे। एन एक्सटेम्परी स्पीच, भाषण बिना तैयारी के भाषण दिया जाए तो उसे कहा जाएगा एक्सटेम्परी स्पीच। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। A decision or an opinion in which all the people involved agree, कोई भी ऐसा निर्णय या कोई राय जिसमें जितने भी लोग सम्मिलित हुए हैं, सम्मिलित हुए हैं वो सब अग्रीड हों, समर्थन देते हों, उसे कहा जाएगा यूनैनिमस। ध्यान दीजिएगा इसे अनएनिमस नहीं पढ़ेंगे, इसकी प्रोनाउंसिएशन है यूनैनिमस यानी एक मत। चलिए, डन, मेड और गिवन विलिंगली, विलिंगली यानी इच्छा से, विदाउट बीइंग फोर्स्ड और पेड टू डू, यानी कि कोई फोर्स नहीं किया गया, कोई पैसे नहीं दिए गए कोई काम करने के लिए, तब उसे कहा जाता है एक वर्ड में वॉलंटरी। वॉलंटरी यानी स्वैच्छिक, ठीक है, स्वेच्छा से, इच्छा से। The act of killing yourself, खुद को ही मार डालने को कहा जाता है, आप सभी जानते हैं सुसाइड, आत्महत्या। आगे बढ़ते हैं, something that is certain to happen, कोई ऐसी चीज़ जो होना निश्चित है यानी जिसे टाला ना जा सके, उसे आप हिंदी में अटल बोल सकते हैं और इंग्लिश में बोलेंगे इनेविटेबल। इनेविटेबल यानी अटल, जो टल ना सके। क्लियर? डेथ इज इनेविटेबल, मृत्यु अटल है यानी कि ये आनी ही आनी है, इसे टाला नहीं जा सकता। ऐसे ही रिंकल्स आर इनेविटेबल, तो जब बुढ़ापा आता है तो रिंकल्स भी साथ में आते हैं, ये भी इनेविटेबल है। आगे बढ़ें, something that is clean and safe to drink, कोई ऐसी चीज़ जो पीने में बिल्कुल सेफ है, क्लीन है, यानी पीने योग्य है, पीने लायक है, उसे क्या कहेंगे? पोर्टेबल। पोर्टेबल यानी पीने योग्य। तो एक वर्ड में अगर बोलना है तो आप पोर्टेबल बोल सकते हैं, जैसे कि इज टैप वाटर पोर्टेबल, क्या नल का पानी पीने लायक है? ठीक है, ये बोलने की बजाय is tap water safe to drink और क्लीन टू ड्रिंक, उसके अलावा आप पूछ सकते हैं इज टैप वाटर पोर्टेबल। चलिए, one who is present everywhere, यानी कि जो हर जगह प्रेजेंट हो, हर जगह हो, उसे क्या कहेंगे? जैसा कि मैंने कहा कि जब ऑल वाली बात आए, यहाँ भी ऑल आ रहा है, तो क्या आएगा उसे हम बोलेंगे ओमनी के साथ। तो ओमनी प्रेजेंट यानी सर्वभूत, जो सब जगह हो। गॉड इज ओमनी प्रेजेंट, भगवान सब जगह हैं, इसलिए हम उन्हें बोल सकते हैं कि God is omnipresent. Clear? Something that is out of date, out of date that means no longer in use, अब यूज नहीं होता, पुराना हो चुका है जिसे हम कहते हैं, तो उसे एक वर्ड में बोलना है तो बोलेंगे ऑब्सोलीट। क्या बोलेंगे? ऑब्सोलीट, अप्रचलित, यानी कि जो प्रचलन में ना हो, चलन में ना हो, अप्रचलित, ऑब्सोलीट। ऑब्सोलीट वर्ड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं ऑब्सोलीट वर्ड्स, कोई वर्ड होता है जो पहले यूज होता था अब नहीं होता, तो हम बोलते हैं दैट वर्ड इज ऑब्सोलीट या फिर this is an obsolete word. Clear? तो गाइज वीडियो कैसी लगी लिख के ज़रूर बताइएगा। कमेंट्स में ये लिखना आपका बहुत ज़रूरी है कि आपको इसमें से क्या चीज़ पसंद आया, ताकि मैं उसी के अकॉर्डिंग चीज़ें आगे बनाती रहूँ, यानी आगे वीडियोज़ उसी के अकॉर्डिंग लेकर आऊँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करना ज़रूरी होता है ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले। ऐप आ चुका है, अगर अभी तक आपने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो प्ले स्टोर पर सिंपली आपको टाइप करना है english Connection और ये लोगो आपके सामने होगा, डाउनलोड कर लीजिएगा और जल्दी से उसके बारे में भी लिख के बताइएगा। See you soon in the next video guys, take care, happy learning.